नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के आकलन परीक्षा की तैयारी को ले। तो आप सभी का आकलन परीक्षा बहुत जल्द होने वाला है, इसलिए आप सभी तैयारी में जरूर जुड़ लग जाएंगे और जो तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी धीरे धीरे जुड़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि नहीं जुड़ने से यहाँ पर पास होते होते भी आदमी फेल कर जाता है। इसलिए इससे आप इसको छोटे वजह में नहीं लेंगे। ये जो आकलन परीक्षा है इससे आपको वेतनमान भी मिल सकता है। ये आप दिमाग में नहीं रखेंगे कि ये तो आकलन है, सिर्फ दस परसेंट के लिए हम दे रहे हैं। सरकार का कब दिमाग घूमेगा कोई गारंटी नहीं है। जितने पास रहेंगे उन सभी को वेतनमान दे देंगे और जो पास नहीं रहेंगे उनको वेतनमान नहीं मिलेगा। तो आप जुड़ करके पढ़िए। चलिए दोस्तों, अब एक बात बता दें, यदि आप झारखंड में sahaykadhyapk आकलन परीक्षा की तैयारी में महसूस कर रहे हैं कि हम नहीं पास कर पाएंगे, महसूस कर रहे हैं कि हम कमज़ोर हैं, महसूस कर रहे हैं कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, कहाँ जुड़ें, किससे जुड़े, कैसे तैयारी करें जिससे हंड्रेड परसेंट हम पास करें, क्या पढ़ लें, तो ऐसे दिमाग में बहुत सी बातें सभी की चल रही है। तो सभी की जब ऐसी बातें चल रही है तो उन सभी का एक ही इलाज है कि आप अपने टेक्स्ट बुक को पढ़िए, कहीं जुड़िए या न जुड़िए, अपने टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, आप पास कर जाइएगा, क्योंकि सफलता इतनी आसान चीज़ नहीं होती, कुछ ना कुछ करना पड़ता है। अब रही बात कि आप अपने टेक्स्ट बुक से संबंधित आधारित प्रश्न को नहीं ढूंढ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे, आपके पास समय नहीं है क्योंकि पारिवारिक हो गए हैं, तो आपके लिए हम यहाँ पर हमारा यूट्यूब टीम काम कर रहा है और सिर्फ और सिर्फ sahaykadhyapk आकलन परीक्षा पर ही हमारा टीम काम कर रहा है। तो आप सभी को बहुत ही सफिशिएंट मटेरियल, एनसीईआरटी सारे टेक्स्ट बुक का नोट्स, पीडीएफ मटेरियल और उसी, उसी स्तर का प्रैक्टिस सेट, मॉडल सेट सारा तैयार किया जा रहा है और आपको यहाँ पर दिया जाता है और आप उसे जुड़ करके तैयारी, चाहे आप कहीं भी रहें, कहीं भी कुछ, कुछ करें, शाम को भी आपको समय मिलता है तो आपके व्हाट्सएप पर सारा चीज़ डाला हुआ रहेगा, वहाँ से जा करके आप एक बार पढ़ लीजिए, तैयारी कर लीजिए और उसके बाद देखिए आपका जो है एक सौ एक परसेंट पास होने का गारंटी आपको बनता है। तो आपको जितना नोट्स मटेरियल दिया जाए, जितना वीडियो दिया जा रहा है, बस वीडियो को देख लीजिए, नोट्स को पढ़ लीजिए और दिक्कत है तो बात कर लीजिए nine six three one zero five four two two six पर, यहाँ आपको सारी समस्या का समाधान मिलता रहेगा। तो वीडियो देखने के बाद इस फोन नंबर पर जरूर कॉल करेंगे। तो चलिए चलते।
तो दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज हम इसमें वैसे प्रश्नों को यानी संधि विच्छेद को लेकर के आए हैं जो अब तक आपके यहाँ जितने भी एग्जाम हुए हैं उसमें संधि विच्छेद से जो प्रश्न पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को हमने यहाँ पर कवर किया है। तो आप सभी उन प्रश्नों को यदि देख लेते हैं तो यहाँ संधि विच्छेद से दो से तीन प्रश्न आपके निकल के आते हैं एग्जाम में, तो यहाँ से आपका दो या तीन नंबर जो है पक्का आ जाएगा, दो से तीन प्रश्न भिड़ने वाला है। तो आप वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहिएगा जिसमें सारी चीज़ों को हम दिखाएंगे जो संधि विच्छेद से संबंधित है। इसके पहले हमने एक वीडियो और आपको दिया है जिसमें संधि पहचानने के लिए आपको दिया गया था, वो प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत था। लेकिन आज जो संधि या संधि विच्छेद है ये आपके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अब तक आपके यहाँ राज्य में हुए हैं, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं प्रश्न क्या कुछ आया हुआ है, किस तरह का प्रश्न पूछता है। देखिए संधि विच्छेद और संधि के अंतर्गत तो पहला प्रश्न है, यहाँ पर दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है, दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उससे क्या कहते हैं? संज्ञा, संधि, सर्वनाम या समास। ठीक है, तो चलिए इसका राइट आंसर क्या होगा कि दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसको हम लोग यहाँ पर कहते हैं क्या चाहिए? संधि कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको? संधि कहते हैं। अब देखिए संधि के कितने भेद होते हैं, ये भी प्रश्न आपका पूछा गया है। संधि के कितने भेद होते हैं? एक, दो, तीन या चार। तो संधि के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा। संधि के द्वारा बने शब्दों को अलग करना क्या कहलाता है? संधि के द्वारा जो शब्द बना रहता है उसको क्या कहते हैं? जैसे संधि की तरफ से एक शब्द बना हुआ है, मान लीजिए आपका परमात्मा एक शब्द है। ठीक है, परमात्मा एक शब्द है। ठीक है, तो इसको जब हम अलग करेंगे, दो भाग में इसको करेंगे तो इसको क्या कहते हैं? तो एक लिखते हैं परम और उसके बाद क्या लिखते हैं? जोड़ आत्मा। ठीक है, तो ये बड़ा शब्द था, ये दो शब्दों में टूट गया, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? विच्छेद कहते हैं। तोड़ना का यहाँ पर विच्छेद होता है, संधि विच्छेद हम लोग कहते हैं। ठीक है, तो संधि का क्या होता है अब आपको पता चल गया, संधि का विच्छेद होता है। ओके, आगे है, यदि संधि विच्छेद करने पर पहले शब्द के अंत में स्वर और दूसरे शब्द के प्रारंभ में भी स्वर हो तो उस संधि का नाम क्या होगा? स्वर संधि होगा, व्यंजन संधि होगा, विसर्ग संधि होगा या कोई नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर नोट्स ऐसे बनाया हुआ है, आपको हम बता दें। जैसे मान लीजिए एक वर्ड है आपका सूर्यास्त, सूर्यास्त है, इसका आप संधि विच्छेद करेंगे तो क्या आएगा बताइए? सूर्य, क्या आएगा? सूर्य और जोड़ अस्त आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर कह रहे थे संधि विच्छेद करना पहला शब्द, तो पहला शब्द सूर्य है, इसका अंत में क्या आ रहा है? य, तो य के लिए यहाँ पर देखिए अ होता है, क्या होता है? अ होता है। और अस्त में भी देखिए क्या हो रहा है, और कह रहा है अंत में स्वर और दूसरे शब्द के प्रारंभ, ये दूसरा शब्द क्या है? अस्त है, इसका प्रारंभ शब्द क्या है? अ है। तो जिसमें जो शब्द है पहला शब्द का अंतिम, अंतिम ये हो गया, प्रारंभ इधर होता है। ठीक है, तो पहला शब्द का अंतिम में स्वर है और दूसरा शब्द के प्रारंभ में भी स्वर है, तो उस संधि का क्या नाम है? तो उस संधि का नाम है स्वर संधि। ठीक है, उस संधि को क्या हम लोग कह लेते हैं? स्वर संधि के नाम से जानते हैं। इस तरह से बनाया हुआ देखिए आपके लिए। अगला है, यदि पहले शब्द के अंत में कोई व्यंजन हो, यदि पहला शब्द, यदि आप विच्छेद कर रहे हैं संधि का और पहले शब्द के अंत में कोई व्यंजन हो और दूसरे शब्द के प्रारंभ में कोई भी स्वर या व्यंजन हो तो संधि का क्या नाम होगा? ठीक है, स्वर संधि होगा, व्यंजन संधि होगा, विसर्ग संधि होगा या कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यंजन संधि, क्योंकि स्वर और व्यंजन कोई भी एक मिल गया, चाहे पहला वाला मिले चाहे दूसरा वाला मिले, तो व्यंजन संधि के अंतर्गत आ जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पर जगदम्बा को आप देख लेंगे, जगदम्बा, ठीक है, जगदम्बा लिखा हुआ है, तो ये जगत और जोड़ अम्बा, और इसके इसके बदलने पर क्या हो रहा है? तो देखिए यहाँ पर विसर्ग शब्द द का उच्चारण हो रहा है ना, द यानी व्यंजन शब्द द बन रहा है, तो इसलिए जो नया शब्द व्यंजन बना उसको हम लोग व्यंजन संधि कहेंगे। और यहाँ पर जगत में ये त है और अम्बा में अ है, तो पहला वाला क्या है? व्यंजन है, और दूसरा वाला क्या है? स्वर है। तो एक व्यंजन हो, अंतिम वाला व्यंजन, और <clears throat> जो दूसरा का प्रारंभ हो वो स्वर या व्यंजन कोई भी हो तो उसको हम लोग व्यंजन संधि कहते हैं। ठीक है, तो ये व्यंजन संधि के अंतर्गत आ जाएगा।
अगला है, यदि पहले शब्द के अंत में विसर्ग और दूसरे शब्द के प्रारंभ में स्वर या व्यंजन हो तो उस शब्द को क्या कहते हैं, ठीक है। तो जैसे हम जब संधि करें, संधि विच्छेद करें तो पहला शब्द का अंत हो वहाँ विसर्ग, ये विसर्ग कहते हैं, और दूसरा शब्द का जो प्रारंभ प्रारंभ हो वो या तो स्वर हो या तो व्यंजन हो, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग यहाँ पर कहेंगे विसर्ग संधि। एगो विसर्ग आ गया तो विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है। जैसे यहाँ पर देख लीजिएगा, आपका दो एग्जाम्पल दिया हुआ है क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर सारा नोट्स दिया जा रहा है। तो देखिए हरिश्चंद्र को आप देखिएगा, हरिश्चंद्र, तो हरि क्या है, हरि, ये देखिए क्या है, विसर्ग है, और चंद्र च वाला है, ठीक है। तो एक विसर्ग है और एक व्यंजन है, तो एक विसर्ग और एक स्वर या व्यंजन कोई भी हो जाए तो उसको हम लोग विसर्ग संधि के अंतर्गत रखते हैं। नमस्कार, तो नमः जोड़ कार, तो नमः, ये देखिए विसर्ग है और ये अंतिम वाला है, ये अंतिम है विसर्ग, और ये शुरू वाला है क का मात्रा आ रहा है तो कार, तो नमस्कार हो गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, 20 महत्वपूर्ण संधि विच्छेद को लेकर के हम आए हुए हैं, आप लोग देख लीजिएगा जो जो आपके एग्जाम राज्य में आए हुए हैं, केवल वैसे ही प्रश्न है, इसमें और कोई भी दूसरा प्रश्न को शामिल नहीं किया जाता। और दोस्तों इस तरह से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपके सारे नोट्स, ये पीडीएफ, वीडियो, आपको सारा चीज़, यानी नोट्स भी चाहिए, वीडियो भी चाहिए आपको व्हाट्सएप पर, आप कभी भी कहीं भी किसी भी समय तैयारी कीजिए, तो उसके लिए सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये दे करके आपको जुड़ जाना है, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स यहाँ सभी सब्जेक्ट में आने वाले सभी सब्जेक्ट का दिया जा रहा है, ठीक है। देवालय का सही संधि विच्छेद क्या है, आपको बताना है कि देवालय का सही संधि विच्छेद क्या है। तो देवालय का सही संधि विच्छेद क्या होगा, देवा जोड़ आलय होगा, देवाल जोड़ यह होगा, देव जोड़ आलय होगा, या कोई नहीं। तो देवालय का सही संधि विच्छेद जो होता है वो होता है देव और जोड़ आलय, देव ना और जोड़ आलय, देवालय। तो इसमें आ बन रहा है, तो आ ये क्या चीज़ है, ये स्वर संधि है, इसलिए कौन सी संधि होगा, स्वर संधि में ये चला जाएगा। विद्यालय का सही संधि विच्छेद क्या है, ठीक है, 101 बार अब तक आया है विद्यालय का सही संधि विच्छेद, विद्या जोड़ लय, विद्या जोड़ आलय, या विद जोड़ आलय, या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो विद्यालय का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, विद्या जोड़ आलय, ठीक है। आगे देखिएगा, विद्यार्थी का सही संधि विच्छेद क्या है, विद्यार्थी का सही संधि विच्छेद क्या है, विद्या जोड़ आर्थी, विद जोड़ यार्थी, विद्या जोड़ अर्थी, या विद्या जोड़ अर्थी, क्या होगा। तो देखिए विद्यार्थी है तो विद्यार्थी, तो विद्या और जोड़ में क्या हो जाएगा, अर्थी हो जाएगा, तो विद्यार्थी होता है। तो विद्यार्थी का सही ये कौन सी संधि में जाएगा, तो ये आपका स्वर संधि में जाएगा, ठीक है। कौन सी संधि है, स्वर संधि है, तो ये विद्यार्थी का सही आंसर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो बहुत बारीकी से देखिएगा क्योंकि कुछ ऐसे ऐसे लिखे हुए रहते हैं जो आपको लगेगा कि दोनों हो जाएगा ना, तो जल्दबाजी में थोड़ा सा गड़बड़ हो सकता है, इसलिए देख लीजिएगा। सूर्यास्त का सही संधि विच्छेद है, सूर्या जोड़ अस्त, सूर्य जोड़ आस्त, सूर्य जोड़ अस्त, या कोई नहीं, ठीक है। सूर्यास्त है तो क्या हम लोग लिखते हैं, सूर्य जोड़ अस्त, सूर्य जोड़ अस्त, इसमें भी अ और इसमें भी अ, अ मिलके ये स्वर संधि है। कौन सी संधि है, स्वर संधि है। चलिए अगला देखते हैं यहाँ पर।
परोपकार का सही संधि विच्छेद क्या है? परोपकार का एक हज़ार एक बार परोपकार आया हुआ है, बहुत बार एम वी वी आई, बहुत एम वी वी आई क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। आ, परो जोड़ पकार, पर जोड़ उपकार, परोप जोड़कार या कोई नहीं, ठीक है। तो परोपकार का क्या होता है? तो पर जोड़ उपकार होता है, पर जोड़ उपकार होता है, ये परोपकार हो गया। और ये कौन सी संधि है? तो ये आपका यहाँ पर जो है स्वर संधि है। परमेश्वर का सही संधि विच्छेद बताइए। परमेश्वर, ठीक है, कहते हैं हम लोग परम, परम जोड़ ईश्वर, परम जोड़ ईश्वर, उसको हम लोग कहते हैं परमेश्वर, ठीक है। तो <clears throat> परम, इसमें चेंजिंग क्या हो रहा है? एक आर में चेंजिंग हो रहा है, हो रहा है ना। तो ये जो चेंजिंग हो रहा है वो स्वर का शब्द है, इसलिए ये स्वर संधि है। और परम जोड़ ईश्वर होगा, यानी इसका राइट आंसर ये यहाँ पर आपको हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, सदैव का सही संधि विच्छेद क्या है? सदैव का सही संधि विच्छेद क्या है? सदैव होता है यानी सदा रहने वाला, तो सदा और जोड़ उसमें एव जोड़ते हैं, तो सदा और एव, ठीक है। तो ये कौन सी संधि है? ये आपका स्वर संधि है। तो सदा जोड़ एव किसमें है? सी में है, तो सी आपका राइट आंसर है। तो आप लोग भी देखिए बनाते रहते हैं, तो जरूर कमेंट करते रहिएगा, वीडियो में चैट करते रहिएगा, जिससे पता चलेगा कि कितने आप सही कर पा रहे हैं। और जरूर हमें बताइएगा कि आपका जो है आज बीस में कितना संधि विच्छेद आपका सही हो पाया है। महौषधि का सही संधि विच्छेद क्या है? महौषधि का सही संधि विच्छेद क्या है? महो जोड़ औषधि, महाजोड़ औषधि, मह जोड़ औषधि या कोई नहीं, ठीक है। तो महौषधि का सही संधि विच्छेद होता है, देखिए आपका महाजोड़ औषधि, महाजोड़ औषधि होता है महौषधि। और ये कौन सी संधि है? तो आपका यह जो है आपका स्वर संधि हो जाएगा, ठीक है। कौन सी संधि? स्वर संधि। दोनों स्वर बदल रहा है, अ और अ बदल रहा है, तो इसलिए जो बदलने वाला है वो स्वर है, इसलिए स्वर संधि है आपका, ठीक है। अगला देखिएगा, इत्यादि का सही संधि विच्छेद है। पाँच हजार एक बार आने वाला प्रश्न, बहुत एम वी वी आई, इसको देख लीजिए, बहुत बार आपका हर बार एग्जाम में आ रहा है इत्यादि, ठीक है। इत्यादि का सही संधि विच्छेद है इति जोड़ अदि, इति जोड़ आदि, इत्या जोड़ दी या कोई नहीं, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इत्यादि होता है, तो इसको हम लोग पढ़ते हैं इति और जोड़ कहते हैं आदि, तो इसीलिए बनता है इत्यादि। तो इति जोड़ आदि किसमें है? बी में है, बी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। स्वागत का सही संधि विच्छेद क्या है? स्वा जोड़गत, सु जोड़ आगत, स्वागत, स्वाग जोड़ता या कोई नहीं। स्वागत का सही, स्वागत मतलब कि अच्छा, अच्छा मतलब होता है सु और आगत जो आया उसका, यानी जो आया उसका स्वागत करने के लिए हम लोग स्वागत शब्द का प्रयोग करते हैं। तो सु जोड़ आगत होगा स्वागत का सही संधि विच्छेद, और राइट आंसर इसका हो जाएगा बी, ठीक है। चलिए अगला लिखिएगा, नयन का सही संधि विच्छेद क्या है? नयन का ग्यारह बार, नयन का सही संधि विच्छेद क्या है? तो देखिए नयन का सही संधि विच्छेद होता है ने और जोड़ होता है अन, ने जोड़ अन, इसको हम लोग कहते हैं नयन, ठीक है। किसमें है? बी में है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। पवन का सही संधि विच्छेद क्या है? एक हजार एक बार पवन, एम वी वी आई, एकदम एम वी वी आई, इसको देख के आप लोग जाइएगा, समझे। पवन बार बार पूछा गया है, जितना बार कहिएगा उतना ही कम होगा, ठीक है। क्या इसका होगा? प जोड़ न, पो जोड़ अन, प जोड़ वन या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए पवन का सही संधि विच्छेद क्या होगा? पो जोड़ अन। कवक का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो को जोड़ वक, ठीक है, अक, ठीक है, को जोड़ अक हो जाएगा। तो इस तरह से पवन वाला का एकदम देख लीजिएगा, एक संधि विच्छेद आपका इससे आएगा। अगला है गायक का सही संधि विच्छेद क्या है? तो गाना गाने वाला, गय जोड़ अक, गय जोड़ अक क्या होगा? गायक। तो गाय जोड़ क होगा, गय जोड़ अक होगा, गा जोड़ एक होगा या ग जोड़ एक होगा, ठीक है। तो गायक का सही संधि विच्छेद गय जोड़ एक होगा, इसका राइट आंसर बी होगा। आप लोग का भी सही हो रहा होगा, जरूर कमेंट करके लास्ट में बताइएगा कि कितना आपका सही हो पाया। पावक का सही संधि विच्छेद क्या है? पाव जोड़ क, पा जोड़ वक, पो जोड़ अक या पो जोड़ अक, क्या होगा पावक का सही संधि विच्छेद, ठीक है। तो पावक का देखिए पवन यदि रहता तो पो चलता, प, अगर पा लाना है तो वहां पर प करना होगा, यानी क्या करना होगा? प जोड़ अक, प जोड़ अक, ये हो जाएगा पावक। यदि एक चीज देखिए, यदि आपको पवन बोला गया था, क्या बोला गया था? पवन, तो आप क्या किए थे? पो जोड़ अन, ठीक है। तो पो वाला जो है वो प में बदल जाता है, लेकिन पा में बदलना है तो प करना होगा। जैसे पावक का यदि पावन का करना रहता तो आपको क्या करना पड़ता? तो प और जोड़ अन करना पड़ता पावन के लिए, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा, अ आ कैसे बदल रहा है ना। जगदीश का सही संधि विच्छेद क्या है? जगदीश का सही संधि विच्छेद क्या है? जग जोड़ दिस, जगत जोड़ इस, जग जगदी जोड़ स, कोई नहीं। तो जगदीश का सही संधि विच्छेद होता है जगत जोड़ इस, जगत जोड़ इस। एक हो गया, ये आपका व्यंजन हो गया और ये आपका स्वर हो गया, ये व्यंजन संधि में जाएगा, ठीक है। किसमें जाएगा? व्यंजन संधि में जाएगा। हलंत जिसमें लग गया वो व्यंजन संधि में जाता है जी, ठीक है। <clears throat> सदाचार का सही संधि विच्छेद है सदा जोड़ आचार, सत जोड़ आचार या सद जोड़ अचर, कोई नहीं। तो सदाचार का होता है सत जोड़ आचार, सत जोड़ आचार। देखिए इसमें क्या लग गया? हलंत लग गया, हलंत लग गया। ये सभी व्यंजन संधि में जाने वाले हैं। किसमें जाने वाले हैं? व्यंजन संधि।